नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, एक और नए आइडिया के साथ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि Holi आने वाली है यार, और Holi से रिलेटेड पता नहीं दुनिया भर की चीज़ें आ चुकी है मार्केट में, यूट्यूब के मार्केट में भी, और पता नहीं कहाँ। तो मैंने सोचा कि कुछ क्रेजी हम भी बनाएं। और यार वो क्या आ रहा है यूट्यूबर भी बे कर रहे हैं अनबॉक्सिंग, वो गिलास वो सादा पानी डाल लो उसमें और कलर निकल लिया है, बढ़िया लग रहा था मुझे। तो इसी तरीके का आइडिया हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं, टेंशन मत लो। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। और एक दो तीन पता नहीं कितने बनाएंगे, जितने बनेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, let's go.
So guys, सबसे पहले अपने मैजिक गिलास से स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए ये डिस्पोजल। तो यार ये स्टील वाले गिलास में भी आप ट्राई कर सकते हो या मग्घे में, जो भी आपके पास हो। और साथ में ये स्पंज। और आप सोच रहे होंगे ये मोटी वाली स्पंज है, तो कोई नहीं, आप ये पतली वाली जो स्पंज आती है ना, इन्हें भी यूज़ कर सकते हो। सिंपल बस इसे दो को इस तरीके से बस मोड़ के थोड़ी चिपका के मोटी कर लेनी है, बस इतनी। और अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर एक तरफ बहुत हल्का सा ग्लू लगा के जो हमारे गिलास की तली में जो है ना इन स्पंज को चिपका देना है। तो ये मैंने तो चिपका दी। अब जो ये हमारे पास दूसरी वाली थी, इसे मैंने काट के छोटी करके बाकी के ये जो दो गिलास थे ना उनकी तली में चिपका दिया। और आप जितने अपने मैजिक गिलास बना रहे हो कलर वाले उतने बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे तीन बना रहा हूँ, तो मैंने तीन गिलासों के जो तली में स्पंज चिपका दी। तो देख सकते हो ये चिपक चुकी है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब चाहिए हमें कलर। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये फूड कलर आते हैं, पाँच रुपये की मिलती है ये एक डिब्बी। तो इसमें से ही मैंने अलग अलग कलर की ले ली है और बहुत थोड़ा सा मैंने हर एक गिलास में अलग अलग कलर डाल दिया है। देख सकते हो, एक में लाल, एक में हरा और एक में पीला। तो ये तीन कलर के मैंने जो है अपने कलर गिलास बनाए हैं। तो ये इस तरीके से डालने के बाद ये सूखे रहते हैं पाउडर टाइप के। तो इसमें थोड़ा थोड़ा अब मैंने डाल दिया है पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, इतना डालना है कि कलर हमारे पानी में घुल के स्पंज उन्हें एब्जॉर्ब कर ले, बस इतना डालना है। तो देख सकते हो आप कि मैंने ये डाला और कलर घुल गए। और फिर स्पंज ने थोड़ी देर आपको पाँच मिनट रुकना है, फिर स्पंज अप, अपने कलर को जो है ना हमारे एब्जॉर्ब कर लेगी। और बस उसके बाद हमारे जो कलर गिलास है वो हो चुके हैं रेडी। तो कैसे लग रहे हैं, चलो इनको टेस्ट करते हैं अब कि कैसे ये काम करते हैं। तो चलो
गाइस, हमारे कलर ग्लासेस बन चुके हैं और अब चलो अब बारी आ चुकी है इन्हें टेस्ट करने की। तो मैं सबसे पहले लाल वाला ही यूज़ करूँगा और बहुत थोड़ा कलर यूज़ करा है मैंने इसमें। और ये पाँच रुपये की डिब्बी थी और पाँच रुपये की डिब्बी में से भी इतना सा। तो सबसे पहले पहला गिलास बनता हुआ, और ये रहा हमारा एक खाली गिलास, ताकि इसमें भर भर के डालता रहूँगा, ठीक है। तो चलो ये पहला गिलास मैंने भरा, मेरा दोस्त का इस अटैक करने के लिए रेडी। उधर से ये मैंने पहला गिलास भरा, भाई साहब पहला गिलास कितना गाढ़ा बना, ये सारा कलर पहले में ही आ गया क्या। तो ये पहला गिलास बन गया और, और ये दूसरा गिलास गिनते चलो अब। पहला तो ये दूसरा गिलास रेडी, और ये भरा मैंने तीसरा गिलास और ये फेंक दिया अपने दोस्त के ऊपर को। और ये चौथा गिलास, गिनते रहो यार, कभी मैं गिनती रिल जाऊं।
और ये भर फेंक दिया अपने दोस्त के ऊपर को। और ये कौन सा छठा छठा गिलास, और अभी भी कलर एकदम क्लासिक आ रहा है, एकदम गाढ़ा गाढ़ा। और ये फेंक दिया अपने दोस्त के ऊपर को। और भाई साहब इसमें सबसे बढ़िया बात यह है कि इस गिलास को आपको फेंकने की ज़रूरत नहीं है यूज़ करने के बाद, इसमें फिर से कलर डाल के और फिर से इसे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये फिर से भरा हमने और ये फेंक दिया अपने दोस्त के ऊपर को भाई, ये फिर से भरा और ये फिर फेंक दिया अपने दोस्त के ऊपर को। नींबू मिर्ची का रस, नींबू मिर्ची आम, ये सब फेंक दिया लो अपने दोस्त के ऊपर को, रंगीला बना दिया मैंने उसे। कैमरा पर्सन जी आपको ही बना दूंगा मैं रंगीला। होगा इस केलाई रंग, तोताई रंग मिक्स करने के बाद। तो गाइस इस तरीके से आप अपने कलर ग्लासेस बना सकते हो और एक कलर के बनाओ और पूरी Holi पे यूज़ करेंगे हम इन्हें। तो मैं तो करने वाला हूँ यार पक्का हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं इन्हें तो यूज़ करने वाला हूँ। तो चलो ये आइडिया कैसा लगा आप बताना। अब बढ़ते हैं अपने नए अगले आइडिया की तरफ।
तो दोस्तों हमारे आइडिया नंबर टू बहुत ही अलग है, बहुत ही ज़्यादा मतलब रिलेटेबल है, Holi में भी बहुत यूज़ होती है वो चीज़। तो चलो उसके लिए हमें चाहिए कलर पेपर ये। तो इस इन, मैं डबल टोन में बना रहा हूँ तो मैं दो कलर पेपर यूज़ कर रहा हूँ, आप सिंगल टोन में भी बना सकते हो। तो एक ही पेपर को इस तरीके से चिपका देना है, दो अलग अलग कलर के पेपर मत लेना। और एक तरफ मैंने लगा दिया इसके टेप, ठीक है। अभी हमारा एक बड़ा पेपर बन चुका है ए थ्री साइज़ का। अब एक इसको इस तरीके से मोड़ के और प्रेस कर देना है इसकी जो तय है उसको, और उसके बाद इसको अपनी तरफ घुमा लेना है। जब आप अपनी तय को अच्छी तरीके से प्रेस कर दोगे इस तरीके से। और अगर आपको जोन से भी कलर की बनानी है ये, उस कलर को आपको पीछे की साइड रखना है और उसके बाद इसको इस तरीके से मोड़ देना है इन दो हिस्सों को। आप गैस करोगे इसे क्या बन रहा है। ये मैंने बहुत बनाई है पहले, तो ये चलो बनाते ही हैं यार, देख ही लो। तो अब इन, इस तरीके से मोड़ने के बाद ये जो नीचे वाला हिस्सा था ना, इसे भी मोड़ के प्रेस कर देना है और फिर पलट के दूसरी साइड से भी प्रेस कर देना है, ठीक है। एकदम अच्छे तरीके से, नाखून हो आपके थोड़े से तो उनसे प्रेस कर देना। और अब जो ये हमारा दूसरा वाला कलर था, ये इस वाले कलर की वो पे इस जो है ना थोड़ा सा फेविकोल लगा के इसको इस तरीके से मोड़ के चिपका देना है। तो ये देख सकते हो गाइस हमारी ये बन चुकी है गाइस टोपी। तो अभी तो यार बहुत सिंपल सी लग रही है, अब बनाए बनाएंगे हम इसमें थोड़े डिज़ाइंस और थोड़े ग्राफिक्स हैप्पी Holi के Holi के। तो उसके लिए सबसे पहले मैं मार्कर ही यूज़ कर रहा हूँ, चाहे तो एक्रेलिक पेंट से भी बना सकते हो, लेकिन मैं मार्कर से इस पर हैप्पी Holi का जो डिज़ाइन वगैरह है वो सब बना रहा हूँ अपने हिसाब से। और एक तरफ मैंने बना दिया है और सेम इसी तरीके से जो दूसरी साइड है इसकी, उसके ऊपर मैं हिंदी में लिख रहा हूँ शुभ Holi.
और आपकी जोन सी मर्जी यार, आप वो कलर यूज़ कर सकते हो, जैसे ग्राफिक्स जैसे डिज़ाइन बनाना चाहते हो वैसे बना सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है मेरी आपको देख के देख के बनानी है, बाकी आपकी मर्जी है। तो देख सकते हो मैंने दोनों साइड में बना दिया। तो अब हमारी कैप तो सही बन चुकी है। अब हमें इसे बांधने के लिए जो है ना अपने सिर पे लगाने के लिए रबड़ चाहिए इस तरीके की, और इसको नाप लेना है अपने हिसाब से। और यार मुझे पता है अभी कमेंट आएंगे कि हमारे पास ये इस तरीके वाली रबड़ नहीं है, तो टेंशन मत लो यार, इस वीडियो में मैंने उसका भी जुगाड़ बताया है अभी, बस देखते रहो। तो अगर फ़िलहाल है तो आपको सिंपल यही रबड़ लेनी है और इसको स्टेपलर कर देना है इस तरीके से, काटने के बाद नाप के दोनों तरफ, और इस तरीके से हमारी हैट हो जाएगी गाइस एकदम रेडी पहनने के लिए। तो चलो कैसी लग रही है आप बताओ। तो अब चलते हैं यार, अगर आपके पास जो है ये वाली रबड़ नहीं है तो, तो लेकिन ये वाली छल्ले वाली लिया हो आप, ये तो होगी ना। अब इस छल्ले वाली दो रबड़ को इस तरीके से डाल के और इसमें ऐसे एक दूसरे में फंदा लगा देना है, ये कुछ इस तरीके की गीठा। तो दो तीन चार गाइस इस तरीके से लगा लगा के आप अपनी रबड़ को लंबी कर सकते हो और इस रबड़ को बना के भी लगा सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमारी हैप्पी Holi की जो टोपी है ना वो बन चुकी है एकदम ट्रेडिशनल। तो आप बताओ कैसी लग रही है यार। तो मैंने तो ऐसी ही बतरी सारी जो है ना ट्रॉफी बना, वो टोपी बना ली है, ट्रॉफी याद आ रही है। <laughs> अब चलते हैं अपने आइडिया नंबर कौन सा है, थ्री की तरफ। तो इसके लिए हमें चाहिए आलू। तो यार आप अपने हिसाब से आलू लेके आ सकते हो। तो आलू को हमें बीच से काट लेना है एकदम एक सारा। तो यार जैसा भी आपसे कटे, और जब कट जाए तो आप बाद में जो है ना इस, इसको एकदम फ्लैट कर लेना कर लेना, तो आपको पता चल जाएगा क्यों करना है हमें ये। और उसके बाद हमें इन आलूओं की जो है ना एक साइड पे जहाँ पे हमने काटा है उस पर कोई भी लेटर या कुछ भी जो भी आपको लिखना है वो बना लेना है। और यार उसको आपको उल्टा बनाना है, क्योंकि ये हम बना रहे हैं गाइस मोहर। तो किस तरीके से ये काम करेगी आप देखते जाना। तो सबसे पहले बनाने के बाद यार हमें इस पर जो भी हमने अपना लेटर बनाया है उसको इस तरीके से काट देना है। और आलू जो है ना आपका एकदम फ्लैट होना चाहिए। तो यार मैंने इसको भी थोड़ा पहले फ्लैट कर दिया और उसके बाद जो भी लेटर हमने बनाया उसको हमें इस तरीके से खोद देना है, देख सकते हो एकदम अच्छी तरीके से। और जितने भी आपने आलू काटे हैं उस पर जो भी लिखा है इस तरीके से खोद देना है अच्छे से उनको। और आप बड़े आलू भी यूज़ कर सकते हो, आपको अगर कुछ बड़ा लिखना है तो। देख सकते हो मैंने ये अलग अलग अपने जो है ना मोहरे बना लिए। तो अब ये किस तरीके से काम करेंगी वो मैं आपको बताता हूँ। तो उसके लिए हमें चाहिए अभी रंग। तो ये मैंने फूड कलर लिया है। तो यार ये सूखा था, इसमें थोड़ा पानी गिर गया पता नहीं कैसे, तो पड़े इसमें हमें मिला देना है पानी। और यार जब आप ये कलर बना रहे हो ना तो ये थोड़ा गाढ़ा बनाना, बस इस बात का ध्यान रखना, ज़्यादा पतला ना हो। और उसके बाद जो हम भी हमारे ये मोहर हमने बनाई है इसको हमें इस तरीके से कलर में डुबोना है और गाइस दूसरों के गालों पे कपड़ों पे छापना है। तो किस तरीके से करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ।
तो गाइस हमारी जो है ना मोहरें बन चुकी है। मैंने एक मोहर अभी अभी ट्राई करके देखी थी तो एकदम मस्त काम करी है। ले ले छाप के दिखाइए जरा, यो हरे एक में हरा कलर एक में यो उठा ली भी। तेरा नाम क्या?
नीसू।
ले तो तू, तेरा क्या है भाई?
नैतिक।
ले तू यो ले यार, हैप्पी Holi की मोहर गाइस, ले हैप्पी Holi की पकड़। यो रुक जले, हरे में डूबो, हरे वाले ये <laughs> उठाइए। आराम अब आराम से रुक जा, रुक जा एक मिनट निचोड़ ले।
ले छाप ही जरा। गाइस मेरी सफ़ेद टी शर्ट गई काम से।
क्या ऐसे छपेगा?
छाप दे हाँ। ओ, ओ भाई एन छप गया भैया उल्टा उल्टा बना यार मैंने इस पे सीधा बना दिया था।
उल्टा है।
उल्टा और रुक जा आराम से पूरा डुबो। जो भी हरा ले रहा Holi हैप्पी Holi भी यार हरी छाप रहा अल्लाह रुक जा मैं
ऐसे छाप ऐसे छापना पड़ेगा इस बार अब।
सो गाइस हैप्पी Holi ये छापता होया भाई। लो भैया ले छाप तू भी Holi. हैप्पी Holi नहीं है सिर्फ़ Holi है। ले हक को छाप दे ऊपर को। ओ ओहो Holi उल्टा उल्टा रुक जा रुक जा।
Holi भी उल्टा हो गया।
है उल्टा ना है यो इसने ऐसे छापा ऐसे छपेगा। ये देखो भाई ये देखो गाइस Holi कितना क्लियर आया एकदम।
मेरा भी एन।
<laughs> एकदम बढ़िया यार। रुक जा यार ये लाल वाला मेरा नाम तो रह गया छापने से। We guys Vikas k Idea को सब्सक्राइब कर दो इसी बात पे। और ये मैंने कलर घोल लिया है और यहाँ पर मैं यहाँ पे छापूँगा एक। ओहो हो वी. छापो छापो भाई। तो श्री ये श्रीमान जी का छाप एक लाल वाला यहाँ पे। रुक जा एक कमर पे छाप दे ले। श्रीमान जी।
पहले एन देखो यो एन सीधा है उल्टा।
श्री बस ऐसी छाप दे। छापा?
छप गया।
श्री गाइस देखो श्री।
सीधा कैसे सीधा कैसे छप सीधा छपा भाई आपकी बार सीधा।
सीधा इसे ऐसा कर देना। सो गाइस ये थे हमारे कुछ आइडियाज़। आप बताओ आपको इनमें से कौन से अच्छे लगे? और है भाई मज़ा आया?
मज़ा आया।
कौन सा अच्छा लगा इनमें से?
मोहर वाला।
तो यार इन्हें तो मोहर वाला पसंद आ रहा है तो अपने नाम के आप भी मोहर बना सकते हो। और आने वाली वीडियोस में हम और भी आइडियाज़ लेके आएँगे और वो पता नहीं क्या क्या चल रहा है बताइए कौन से।
ऑटोमेटिक पिचकारी।
अच्छा उसमें मतलब पानी बस धड़ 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 है। तो ऐसा कुछ हम देखेंगे, कुछ अलग सा ट्राई करेंगे। और अगर आपके पास भी कुछ और आइडिया वगैरह हो तो वो कमेंट कर देना कि क्या कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, नमस्ते। और यार हम सभी की तरफ़ से आप सभी को हैप्पी Holi.